हेलो फ्रेंट्स आप देखरें आपके चनल शे बादर विदायूश और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में टाटा मोटर्स की बारे में तो देखिए आज टाटा मोटर्स में हम कह सकते एक बहुत ही बढ़िया सेशन देखने को मुला है छे परसन से जादा दोस्तों आज के दिन में हमको टाटा मोटर्स बढ़ता हुआ दिखा करीबन 1089 पर ट्रेड कर रहा था at the end of the day 61 रुपीज उपर आज के सेशन में देखने को मुला है जैसे मैंने का almost 6 परसन आज आज आपको उपर देखने को मुला है और पिछले दो दिन इसके लिए काफी बढ़िया रह किया और 6 परसन बढ़ा है पिछले 5 दिनों के अंदर ये शेर almost 27 परसन आज परस बढ़ चुका है और एक महिने में तो almost 14 परसन से ज्यादा का हमको इंक्रीज जो है वो टाटा मुटर्स में already देखने को मिल चुका है तो एक अच्छा का सा मूव जो है वह आज देखने को मि भी है बलकि मैं तो यह कह सकता हूं कि देखे दिन के हाईस के करीब जाकर भी क्लोज होना यह अपना आप में देखे एक बड़ी बात है जो आज टाटा मुटर्स में देखने को मिली और बिलकुल अब स्टॉक 1100 के लेवल के काफी नजदीग हमको देखने को मिलता है अगर देखने को मिलेगी जो भी अपना आप में काफी बढ़िया है आज at the end of the day यह बाद ध्यान रखेगा 1090.95 जो इसकी exact closing price है यह बाद ध्यान रखेगा 3330 पे और उसके बाद जो closing आती है वो एक adjusted closing होती है तो वहाँ पर करीबन 4164 selling orders आपको देखने को मिल रहे है अब यह कौ पर बंद हो जाता है तो selling orders दिख जाते हैं और नीचे बंद होता तो buying orders दिख जाते हैं अब सबसे important question तो यह आता है friends कि आज की तीजी की पीछे की वज़ा क्या है तो देखे की पीछे की वज़ा है नोमुरा का अपग्रेड जी हां नोमुरा ने इस company को यानि डाटा मुटर में आप देख सकते हैं किस प्रकार की दमदार तीजी हमको देखने को मिली जब यह report publish होई तब देखे 4% उपर था बलकि आप जैसाब आपको ने दिखाया की stock के अंदर किस प्रकार की तीजी उसके बाद भी continue relative नज़र आई 1090 पर share बंद हुआ है तो basically यहाँ पर नूमुरा ने कहा किया सबसे important बाद तो यह हमको समझने वाली तो देखें यहाँ पर upgrade जो किया है वो क्यों किया है उसके पीछे का reason क्या है उसके पीछे का एक सबसे बड़ा reason जो company ने बताया वो है transition from premium to luxury will help JLR stay one level above the high competition segments यह basically वो मानते है कि जिस तरीके से JLR है अब उसका premium से luxury के अंदर जाना यह basically company को एक step ahead रखेगा बाकी इसके competitors से यह basically नूमुरा कमाना है उन्हेंने काये कि we raise our target multiple for CVs to 11 times EV EBITDA from 10 times in line with Ashok Leyland D-merger may lead to better value discovery in our view we maintain passenger vehicles valuations at 1.5 times EV sales on average of F52627F sales and investment at rupees 144 per share यह basically उनको दोरा कहा गया मतलब important बात क्या है कि जो देख रहें कि Tata Motors का D-merger भी हमको होता हो अने जार आएगा अलग-अलग units बनते हो अने जार आएंगे margins जो है वो भी करीबन 0.5% तक increase कर सकते हैं जो 7.8% पहले थे उससे बढ़कर 10.1% हो सकता है यह 8.5 से 10.1 तक उनके margins भी जाते हुए देखने को मिल सकते हैं और उनका यह ही मानना है कि आगे भी margins में increase देखने को मिल सकता है और F530 तक 12% तक margins बढ़ जाए तो कोई बहुत ब जागवार EVs and more premium range rover variants. Note that guidance is 15% EBIT margins in the long term. We believe this depends on the success of Jaguar's EVs. The success of Jaguar racing in Formula E indicates the EV competencies of JLR. So basically, जो जादा बड़ी bet है, जो नुमरा लगाता हुआ नजरा रहा है, वो Jaguar के उपर लगा रहा है, Land Rover के उपर लगा रहा है, जो इनकी देखिए premium गाडिया है, अब premium to luxury के अंदर company का transition होगा, तो उससे इनको बड़ा फायदा हो सकता है, यह expectations है. इंडिया के बारे में भी का कि इंडिया में जो demand है for passenger vehicles और जो EV है, उसके अंदर थोड़ इसे weakness के sign देखने को मिल रहे है, but interesting बात क्या है कि company के नए launches, और नए launches किसमें होने वाले है, नए launch होने वाला है Curve, और Harrier the EV in FY25 में support volumes, अब देखें, यहां पर एक बाद ध्यान segment के अंदर भी आपको अपने pair डालता हुआ नजर आएगा, with Curve SUV और Curve EV, यह बाद जान रखेगा, यह बोध ICE और EV formats के अंदर आपको आदीव नजर आएगी, जो launch और price reveal है, वो basically 7 अगस्त को किया जाएगा, so no doubt दूस्तों company के जब नए launches हमको देखने को मिलते हैं, और जब no doubt यह भी एक बड़ा factor माना जा सकता है, तो आपको समनना पड़ेगा कि इसलिए हम कह सकते हैं, आपर नोमुरा ने, जो अच टागेट बढ़ा है, वो भी ज़रूरी बड़ी बात है, क्योंकि उन्हें ने जो टागेट कर दिया है, वो कितना कर दिया है, 1294 यह बाद दान र लेकिन, indirectly दोस्तों, auto sector को benefit होता हुआ निजरा आएगा, इस budget से, क्यों ऐसा होता हुआ निजरा आएगा, इसी पीजे का बड़ा reason है, basically जो सरकार ने, यहाँ पर exemption किया है, custom duty और minerals, यह सबसे बड़ा factor हो सकता है, इन companies के लिए, और basically इससे होगा क्या, electric vehicle के prices में आपको एक reduction देखने को मिलेगा, with alteration in personal income tax and the announcement of employment support are expected to help the sales of passenger vehicles and two wheelers in the country, यह expectations, right, तो यह एक indirect benefit in companies को होता हुआ निजरा रहा है, जो PV और two wheelers बना रही है, और I think यह भी reason है, कि देखिए, यहाँ पर auto sector ने आज की दिन बढ़िया किया, कोई बड़ी घरावट दिखने पर नहीं मिली, विलक यह कह सकते, Tata Motors के अंदर आज एक अच्छा कासा move देखने को मिला, इसमें तो कोई doubt ही नहीं, अब यह बाद धान रखेगा, जो Tata Motors का यह move है, कितना टिकेगा, यह depend करेगा जब company के 1st of August को numbers आने वाले, numbers देके लगातार Tata Motors के बढ़िया आते वे दिख रहे हैं, अगर इसमें company जब numbers पेश करें, तो वह 4,37,000 क्रोड पहुच गया, तो company के sales के अंदर, जिस तरीके का बड़ा momentum हमको आता वा नजर आ रहा है, जिस तरीके से बढ़ रहा है, वो अपना अपमें बहुत शांदा रहे, दूसरी बत ऐसा नहीं कि अगर company की sales बढ़ रहे हैं, तो अपनी almost 31,000 क्रोड का मुनाफ़ा company ने पुरे इस साल के अंदर report किया है, जो F23-24 था, so बताने वाली बात यही है, कि देखे numbers जो है वो लगाता Tata Motors के बड़ी आते वे दिख रहे हैं, और अब यह देखना है कि first quarter के numbers किस तरीके के रहते हैं, इसमें पता चल जाएका company की commentary क passenger vehicles, right, specifically EV vehicles को लेकर क्या कहते हैं, वो important बात है, otherwise अभी देखे company के जो shareholding button आया है, उसके अंदर भी अगर आप देखेंगे तो जरूर FIAs और DIAs ने अपनी हिस्सा हिस्सारी थोड़ी से कम करी है, बट ऐसा नहीं कि कोई बहुत बड़ा stake जो है, वो change कर दिया, DIAs में देख अब यहाँ पर अगर आप दूसरी companies को compare करने जाएंगे, तो आप जैसे हैं यहाँ पर Ashok Leyland को देखते हैं, वो 27 की PE पे trade करता है, Electra Green Tech चलिए अलग, आप देख सकते है, Electra Green Tech अलग है, Force Motors अलग है, but Maruti, जो बड़ी बड़ी companies है, Maruti को देखें, आप 29 की PE पे trade करता है, M&M को देखें, 31 की PE पे trade करता है, अब जरूर देखें, हर company थोड़ा थोड़ा different different काम करती है, but no doubt, देखें, data motors में, अभी भी valuation comfort दिखता है, यह सबसे बड़ी बात है, right, क्योंकि company लगातार, बढ़िया करती भी दिख रही है, industry की PE देखे 27 की है, जहाँ पर share भी हमको trade करता है, वो तो काफी जादा नीचे है, valuations के हिजाब से, right, अब बड़ा question क्या है, कि देखें, क्या यहां से और तीजी बन सकती, देखें, simple सी बात है, stock at the end of the day, आपको हमेशे समद मैंना चीए, long term में, fundamentally चलेगा, news basis पे चल जाए, ठीक है, but fundamentally basis पे company कितनी बढ़िया है, वो depend करता ह I think company के fundamentals अभी काफी जादा बढ़िया है, उदर कोई issue साफ साफ नजर नहीं आ रहा है, यहां धान रखेंगा मेरे पास खुद के पास भी data motors है, तो जो भी आप decent ले, याद रखेंगा हमेशे अपने financial advisors को console करके लिए, और जो मैं बात कर रहा हूं, उस बात कर ध्यान रखें था, जो nifty के अंदर पूरा double होता हुआ नजर आ है, तो I think Tata Motors के अंदर अगर आप over a long term में देखेंगे ना picture क्या है, कि share चला नहीं जाथा, कभी भी, company के अंदर बहुत दिक्कत है रही, लेकिन I think अब वो दिक्कत है जो है, वो company उससे उपर उठ चुकी है, और आप इसलिए कर रही है, वो सारे जो issues थे ना, उसको company ने address किया है, so let's see क्या होता है, कोई बड़ी बात नहीं है देखे कले, 1150 तक भी जाता वा नजर आजाए, बढ़ हां मुनाफ़ा वसोली, no doubt आपको थोड़े बहुत आती भी नजर आएगी, ये बिल्कुल आप मान के तो फ्रेंट इस वीडियो में इतना ही था, अगर आपको अच्छा लगाओ तो लाइक करेगा, चैनल से पहले बाद जोड़े सब्सक्राइब करना, thank you friends for watching this वीडियो,